हेलो एवरीवन, मैं SANDHYA LOHIYA, lecturer computer science, government polytechnic college Udaipur. आज हम सब्जेक्ट कोड 210 मैकेनिकल इंजीनियरिंग सी प्रोग्रामिंग की यूनिट नंबर सेवन पॉइंटर्स की एप्लीकेशंस के बारे में चर्चा करने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है, ये हमारा पॉइंटर्स का थर्ड लेक्चर है। इसमें हम एप्लीकेशंस ऑफ पॉइंटर के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। पॉइंटर्स के पहले वाले लेक्चर्स में हम पॉइंटर्स का इंट्रोडक्शन और एक्सटेंडेड कंसेप्ट्स ऑफ पॉइंटर्स देख चुके हैं। तो आइए देखते हैं पॉइंटर्स की एप्लीकेशंस क्या हैं। पॉइंटर्स की एप्लीकेशंस आती है passing arguments to a function as a reference. ठीक है, जैसा कि आपको पता होगा, जब हमने फंक्शंस वाला टॉपिक डिस्कस किया था उसमें हमने पढ़ा था कॉल बाय रेफरेंस। हमने कॉल बाय रेफरेंस क्यों यूज़ किया था कॉल बाय वैल्यू की तुलना में, ये भी आई होप आपको याद होगा। नहीं याद है तो हम एक बार और रिकॉल करेंगे जब हम इसको प्रैक्टिकली परफॉर्म करके देखेंगे कि पॉइंटर्स का यूज़ कॉल बाय रेफरेंस में हम किस तरीके से करते हैं। टू रिटर्न मल्टीपल वैल्यूज़, हमने फंक्शंस पढ़े थे तब हमने देखा था कि हम फंक्शंस में एट ए टाइम सिर्फ एक ही वैल्यू रिटर्न कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन कई बार ऐसे प्रोग्राम्स भी होते हैं जहां पर हमें मल्टीपल वैल्यूज़ रिटर्न करनी होती है, तो पॉइंटर हमें एक ऐसा फैसिलिटी या टेक्निक प्रोवाइड करते हैं जिसके थ्रू हम वैल्यू मल्टीपल वैल्यूज़ भी रिटर्न कर सकते हैं। मतलब मल्टीपल वैल्यूज़ पर भी हम रिटर्न अप्लाई कर सकते हैं। To access array elements, dynamic memory allocation, to implement data structures like T, tree, graph, linked list, stacks, etc. And to do system level programming where memory addresses are useful. देखिए पॉइंटर्स जो है सी प्रोग्रामिंग का एक सबसे वास्ट और सबसे कॉम्प्लेक्स टॉपिक लगता है। ठीक है, लेकिन पॉइंटर्स ही एक ऐसा फीचर है सी का जो इसे अपने आप में एक आ, बहुत डायनेमिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बनाता है। क्योंकि जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि सी की सी के फीचर्स के कारण ही, सी के जो हमारे पास इतने सारे फीचर्स हैं, सी के इतने फीचर्स के कारण ही ये एक ऐसी लैंग्वेज है जिसके जिसका यूज़ करके एक ऑपरेटिंग सिस्टम डिज़ाइन किया गया है। ठीक है, तो उन्हीं फीचर्स में से एक फीचर आता है पॉइंटर। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं इसका फर्स्ट एप्लीकेशन जो है passing arguments to a function as a reference. ठीक है, इसे हम प्रोग्राम के थ्रू देखते हैं।
देखिए, यहाँ पर हम सबसे पहले क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हम सबसे पहले कर रहे हैं, सबसे पहले जैसे आपको याद होगा फ़ंक्शंस में दो चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। फ़ंक्शंस में दो चीज़ें तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है एक्चुअली फ़ंक्शन का डिक्लेरेशन। तो ये जो सबसे पहले मैंने किया है वॉइड स्वैप, ये है फ़ंक्शन का डिक्लेरेशन। इसके बाद हम कर रहे हैं मेन फ़ंक्शन में ए और बी दो वेरिएबल्स। इन दो वेरिएबल्स को हमने क्या किया है, इन दो वेरिएबल्स की वैल्यू असाइन की है यूज़र से, ठीक है। और इस स्टेप में स्वैप ए बी, इस स्टेप में हमने फ़ंक्शन को कॉल किया है। फ़ंक्शन में तीन चीज़ें होती है, फ़ंक्शन डिक्लेरेशन, फ़ंक्शन कॉल और फ़ंक्शन डेफिनेशन। जैसे ही ये फ़ंक्शन कॉल मिलता है कंपाइलर को, कंपाइलर इसकी डेफिनेशन सर्च करता है, ठीक है। और कंपाइलर को उसकी डेफिनेशन मिलेगी हमने जहाँ फ़ंक्शन को डिफाइन किया है वहाँ पर, ठीक है। अब ये जो फ़ंक्शन की डेफिनेशन है, ये जो फ़ंक्शन की डेफिनेशन है, सॉरी, चेंजेस जो हमें करने हैं, सबसे पहले मैं आपको बता रही हूँ कि हमें कॉल बाय रेफरेंस की ज़रूरत ही क्यों पड़ी है, ठीक है। क्योंकि जैसा कि अभी मैंने आपको पिछली स्लाइड पिछली स्लाइड में बताया था कि फ़ंक्शंस के फ़ंक्शंस का जो ड्रॉबैक होता है वो ये कि कई बार हमें फ़ंक्शंस में मल्टीपल वैल्यूज़ रिटर्न करवाने की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो फ़ंक्शंस के हमें मल्टीपल वैल्यूज़ रिटर्न करवाने की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसी सिचुएशन में, क्योंकि फ़ंक्शंस तो अलाउ नहीं करते हैं एक से ज़्यादा वैल्यूज़ रिटर्न करना, ऐसी सिचुएशंस में सी हम पॉइंटर्स जो है हमारे लिए, पॉइंटर्स जो है हमारे लिए एक बे, बेस्ट ऑप्शन साबित होता है। ऐसी इस कंडीशन में हम पॉइंटर्स यूज़ करते हैं। देखिए, सबसे पहले हमने ये क्या किया, सबसे पहले हमने क्या किया है, सबसे पहले हमने किया है यहाँ पर एक जो फ़ंक्शन हम बनाने वाले हैं, जो स्वैप नाम का फ़ंक्शन हम यूज़ करने वाले हैं प्रोग्राम में, उसके लिए हमने पहले डिक्लेरेशन किया है, ठीक है। और अब मेन फ़ंक्शन में पहले मैंने दो वेरिएबल्स लिए हैं, इन दोनों को वैल्यूज असाइन की है और फ़ंक्शन को मैंने कॉल किया है, ठीक है। अभी फ़िलहाल, ठीक है, चलिए अब फ़ंक्शन की डेफिनेशन, फ़ंक्शन को कॉल करते ही फ़ंक्शन की डेफिनेशन ढूंढेगा कंपाइलर, और फ़ंक्शन की डेफिनेशन में एक्चुअल स्वैपिंग जो है, I hope swapping का कंसेप्ट आपको याद होगा। स्वैपिंग के लिए हम एक तीसरा वेरिएबल यूज़ करते हैं और पहले एक वेरिएबल की वैल्यू उस ब्लैंक वेरिएबल पे कॉपी करते हैं, उसके बाद आप स्वैपिंग करते हैं, ठीक है। ये स्वैप करने के बाद एक्चुअली क्या परफॉर्म होना चाहिए कि यहाँ से वैल्यूज रिटर्न होनी चाहिए, क्योंकि मेन फ़ंक्शन ने अपना टास्क किया और कंट्रोल स्वैप को पास ऑन किया। जैसे ही स्वैप अपना काम खत्म करता है, स्वैप को कंट्रोल वापस मेन को शिफ्ट करना पड़ेगा, तभी प्रोग्राम एंड हो पाएगा, ठीक है। लेकिन कॉल बाय वैल्यू में क्या होता है कि देखिए, जैसे ही हमने इंटीजर ए बी किया तो ये दो दो मेन फ़ंक्शन में दो वेरिएबल्स क्रिएट हो जाते हैं, ए और ये बी, ठीक है। और जब हम यूज़र से कोई वैल्यू इसे देते हैं तो वो वैल्यू इन लोकेशंस पर स्टोर हो जाती है, ठीक है। यानी कि फॉर एग्जांपल लाइक यहाँ पर स्टोर हो गया है, इन्हें मैंने नाम दे दिया है ए, और यहाँ पर वैल्यू स्टोर हो गई है टेन, यहाँ पर वैल्यू स्टोर हो गई है टेन, और यहाँ पर स्टोर हो गई है फॉर एग्जांपल लाइक फिफ्टीन, ठीक है। इसको हमने नाम दे दिया है ए और इसको हमने नाम दे दिया है बी, ठीक है। इसको हमने नाम दे दिया है बी। ये तो हुई बात मेन की, इनका कोई ना कोई मेमोरी एड्रेस होगा, ठीक है। अब जैसे ही हमने ये डिक्लेयर किया, हमने स्वैप कॉल किया, स्कैनएफ के थ्रू वैल्यूज दे दी, ये एक बार प्रिंट एफ फ़ंक्शन प्रिंट करेगा कि स्वैप से पहले वैल्यूज क्या थी, उसके बाद स्वैप फ़ंक्शन कॉल हुआ। स्वैप फ़ंक्शन कॉल होने से एक तीसरे वेरिएबल की मदद से, अब देखिए जैसे ही स्वैप फ़ंक्शन कॉल होता है तो मेमोरी में स्वैप मैम तो मेमोरी में ये स्वैप फ़ंक्शन भी एग्जिस्टेंस में आ जाता है, ठीक है। ये स्वैप फ़ंक्शन भी एग्जिस्टेंस में आ गया। यहाँ पर भी दो वेरिएबल्स हैं, एक्स और वाई, ठीक है। यहाँ पर इसका नेम है एक्स और इसका नेम है वाई, ठीक है। तो अब जैसा कि आपको याद होगा कि जब हम फ़ंक्शन को कॉल करते हैं तो वो एक्चुअल पैरामीटर्स होते हैं, और फ़ंक्शन के डिक्लेरेशन और डेफिनेशन में, फ़ंक्शन के डिक्लेरेशन और डेफिनेशन में वो फॉर्मल पैरामीटर्स होते हैं, ठीक है। अब जैसा कि यहाँ पर मैंने ए लिखा है, चलिए हम इसको एक्स और वाई कर देते हैं, एक्स और वाई, ये वाई, ठीक है। अब जैसे ही स्वैप फ़ंक्शन कॉल होता है, इसमें x और y दो वैल्यूज बन गए। स्वैप फ़ंक्शन कॉल होने से हमने एक्चुअल आर्ग्यूमेंट्स क्या पास कर रहे थे कॉल में, a और b। तो a और b की जो वैल्यू है 10 और 15, वो a और सॉरी एक्स और वाई में कॉपी हो जाती है। अगर इनका नेम सेम भी होता तो ये ऊपर वाला जो फ़ंक्शन है वो तो फ़ंक्शन है मेन फ़ंक्शन, ठीक है। अगर इनका नाम ए और बी जो मैंने वेरिएबल्स डिक्लेयर किए हैं वो दोनों फ़ंक्शंस के लिए, ये तो है हमारा मेन फ़ंक्शन, ठीक है। अगर मेन फ़ंक्शन के ए और बी होते और ये मेरा फ़ंक्शन है स्वैप फ़ंक्शन, तो भी वो देखिए दोनों का स्पेस अलग अलग है क्योंकि, तो वो ए और बी मेन फ़ंक्शन के लिए वर्क करते, और यहाँ पर अगर मैंने ए और बी लिया होता तो वो ए और बी स्वैप फ़ंक्शन के लिए रहते, तो दोनों वेरिएबल्स एक दूसरे के लिए अलग अलग है, अननोन है, ठीक है। तो हम सेम नेम भी ले सकते हैं। चलिए फिर भी मैंने आपकी कन्वीनियंट के लिए अलग अलग वेरिएबल्स दिए हैं। तो जब हमने कॉल किया तो जो एक्चुअल वेरिएबल्स हैं ए और बी, क्योंकि हमें स्वैप किसकी वैल्यूज़ करनी है, ए और बी की, तो जब हम एक्चुअल वैल्यूज़ ए और बी की फ़ंक्शन में पास करते हैं तो वो कॉल बाय वैल्यू में जो वेरिएबल्स बनते हैं एक्स और वाई उसमें कॉपी हो जाती है, और स्वैपिंग एक्चुअली परफॉर्म होगी यहाँ पर। यहाँ पर क्या होगा, एक तीसरा वेरिएबल, क्योंकि क्रिएट किया क्या है हमने स्वैप फ़ंक्शन में ही क्या है, एक तीसरा वेरिएबल जिसका नाम है सी, ठीक है। तो जो तीसरा वेरिएबल क्रिएट किया है वो हमने यहाँ पर किया है, जो भी स्वैपिंग परफॉर्म होगी वो यहाँ परफॉर्म होगी। और अब आप यहाँ पर देखिए प्रोग्राम कोई वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा है, इसीलिए इस प्रोग्राम को मैं आपको एग्जीक्यूट करके दिखाती हूँ, ठीक है। अब हम एंटर कर रहे हैं सबसे पहले टेन और फिर फिफ्टीन। अब एक्चुअली क्या होना चाहिए, स्वैपिंग फ़ंक्शन परफॉर्म हो गया, रिटर्न वापस जाएगा मेन फ़ंक्शन के पास, एक्चुअली वैल्यूज स्वैप हो जानी चाहिए, ठीक है। वैल्यूज बिफोर टेन फिफ्टीन और वैल्यूज आफ्टर टेन फिफ्टीन। ये ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, स्वैप फ़ंक्शन जो है, यानी कि हम जो फॉर्मल पैरामीटर्स है उन पर हमने स्वैपिंग परफॉर्म की है, बट वैल्यू रिटर्न नहीं की, क्योंकि वैल्यूज तो एक ही रिटर्न हो सकती है फ़ंक्शंस के थ्रू, ठीक है। लेकिन हमें रिटर्न तो दोनों वैल्यूज करनी पड़ेगी, दो वैल्यूज करनी पड़ेगी, जो कि पॉसिबल नहीं है। तब इस अगर हम यही प्रिंट फ़ंक्शन जो है, ये जो प्रिंट फ़ंक्शन है, प्रिंट ये वाला सेक्शन जो है, अगर मैं इस सेक्शन को यहाँ प्रिंट करती हूँ और यहाँ प्रिंट कर देती हूँ मैं x और y, ठीक है, तो देखिएगा यहाँ पर स्वैप की हुई वैल्यूज प्रिंट हो जाएगी, क्योंकि हम वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहे हैं, हम स्वैप फ़ंक्शन में ही वैल्यूज को प्रिंट करवा रहे हैं।
हो गई स्वैप, क्योंकि हमने स्वैप फ़ंक्शन में ही प्रिंट करवा दी। बट हमारा एक्चुअल काम ये थोड़ी है। स्वैप फ़ंक्शन में वैल्यूज स्वैप होने के बाद वैल्यूज रिटर्न होनी चाहिए मेन फ़ंक्शन को, और मेन फ़ंक्शन ही प्रिंट करना चाहिए। बट फ़ंक्शंस का रेस्ट्रिक्शन है कि फ़ंक्शन एक ही वैल्यू रिटर्न कर सकता है और यहाँ पर हमें वैल्यूज दो है, दो रिटर्न करनी पड़ेंगी। तो इसीलिए हम कॉल बाय वैल्यू यूज़ नहीं करते हैं, हम कॉल बाय रेफरेंस यूज़ करते हैं, ठीक है। ये रहा कॉल बाय रेफरेंस का प्रोग्राम। हम क्या करते हैं, हमें वैल्यू देखिए अब की बार हम क्या करेंगे, इसका कुछ एड्रेस है थाउजेंड, ठीक है, ये इसका कोई एड्रेस है थाउजेंड और इसका एड्रेस है टू थाउजेंड, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम एक्स और वाई जो हमारे पैरामीटर्स हैं, कॉल बाय रेफरेंस में हम क्या करते हैं, जो अभी जस्ट हमने पढ़ा पॉइंटर्स वाला कंसेप्ट, एक्स और वाई में हम क्या करेंगे, हम वैल्यूज एक्स और वाई में कॉपी नहीं करेंगे, हम यहाँ पर उसका एड्रेस पास करेंगे। ए का जो एड्रेस है वो हमने पास किया एक्स में, ठीक है, और बी का जो एड्रेस है वो हम पास करेंगे टू थाउजेंड वाई में, ठीक है। और इन्हें डिक्लेयर करेंगे POINTER टाइप का, मींस एस्ट्रिक साइन लगा के, जैसा कि हमने क्या क्या किया है हमने यहाँ पर सबने POINTER टाइप के दो वेरिएबल्स लिए हैं, ये हमने स्वैप फ़ंक्शन का जो डिक्लेरेशन है उसमें डिक्लेयर कर दिया। अब हमने क्या किया, दो वैल्यूज एंटर किए हैं कीबोर्ड से, उनकी वैल्यूज पहले प्रिंट करवा लिया और अब उनका एड्रेस हम पास कर रहे हैं। हम पास किसको कर रहे हैं एड्रेस, हम पास कर रहे हैं एड्रेस, कोई बात नहीं, हमने यहाँ पर नाम ए और बी फिर से लिया है, एक्स और वाई लिखते तो भी चलता। हम इनका एड्रेस इस फॉर्मल पैरामीटर्स में दे रहे हैं। एम परसेंट ए में क्या आता है, एम परसेंट ए में एड्रेस आएगा ए का, हम वो पास कर रहे हैं इन फॉर्मल पैरामीटर्स को, एक्चुअल पैरामीटर्स का एड्रेस हम पास कर रहे हैं फॉर्मल पैरामीटर्स को, और हम अब इनकी वैल्यूज आपस में चेंज करेंगे। देखिए अब क्या होगा, जब एक्चुअली कैलकुलेशन परफॉर्म होगा तो इनके एड्रेस आपस में चेंज हो जाएँगे, ठीक है। मीन्स क्या है, परसेंट ए डिनोट किसे कर रहा है, मैंने अभी आपको बताया था कि जब किसी वेरिएबल के आगे एस्ट्रिक साइन लग जाता है तो वो उस वेरिएबल को रिप्रेजेंट करने लग जाता है जिसका वो POINTER बना हुआ है, मतलब जिसका एड्रेस उसने कंटेन किया हुआ है। जैसे ए वेरिएबल का एड्रेस कंटेन किया हुआ है किसने, इस ए फॉर्मल पैरामीटर ने, ठीक है। बट इसके आगे एस्ट्रिक लगने का मतलब है ये रिप्रेजेंट कर रहा है इस वैल्यू टेन को, ठीक है, इस वैल्यू टेन को रिप्रेजेंट कर रहा है एस्ट्रिक ए, ठीक है। इसी तरीके से इसी तरीके से एस्ट्रिक बी रिप्रेजेंट कर रहा है वेरिएबल बी को, ठीक है, यानी कि बी में जो वैल्यू है उसको। अब आपस में स्वैपिंग हो जाएगी। देखिए अब यहाँ पर मुझे स्वैप फंक्शन में आ, ये प्रिंट एफ स्टेटमेंट देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। I hope आपको समझ आ रहा होगा, क्योंकि ये नया कंसेप्ट नहीं है, ये ऑलरेडी हम पहले पढ़ चुके हैं कॉल बाय रेफरेंस में। हम इसको एग्जीक्यूट करके देखते हैं, ठीक है। अब मैं वैल्यूज एंटर कर रही हूँ टेन और फिफ्टीन, हो गई वैल्यूज चेंज, क्योंकि यहाँ पर हमने जो फॉर्मल पैरामीटर्स हैं उनमें वैल्यूज ट्रांसफर नहीं करके हमने एड्रेस पास किया है, और इन एड्रेस को पॉइंटर्स के थ्रू, ये एम परसेंट ए और एम एस्ट्रिक ए और एस्ट्रिक बी क्या है, POINTER वेरिएबल है, किसके, ए और बी के, क्योंकि ये क्या कर रहे हैं, ए और बी का एड्रेस होल्ड करके रख रहे हैं, ठीक है। तो जैसे ये एस्ट्रिक ए और एस्ट्रिक बी मिलेगा कंपाइलर को, उसे पता पड़ेगा कि इनके पास जो वैल्यूज है, इनके पास जो वैल्यूज स्टोर की हुई है, ये कोई नॉर्मल वैल्यू नहीं है, किसी वेरिएबल का एड्रेस है। तो अब की बार जब जाएगा POINTER उस एड्रेस पे जाएगा और वहां जो वैल्यू है उनमें स्वैपिंग परफॉर्म करेगा, ठीक है। I hope आपको समझ आया होगा, ये नया कंसेप्ट नहीं है। कॉल बाय रेफरेंस हम ऑलरेडी फंक्शंस में पढ़ चुके हैं, किस तरह से काम करता है ये आपको समझ आएगा। दो साइन इंपॉर्टेंट है इसमें, ampersand operator address of A और asterisk operator value at address of A, ठीक है, वैल्यू एट एड्रेस ए, ठीक है। This is all about application, it's not all about but first application of pointers, ठीक है। जो हमने फर्स्ट एप्लीकेशन पढ़ा, passing argument to a function as reference और टू रिटर्न मल्टीपल वैल्यूज, क्योंकि फंक्शन तो एक ही वैल्यूज रिटर्न कर रहा था, लेकिन अब हमें यहाँ पर दो वैल्यूज रिटर्न करने की जरूरत पड़ी, तो दो वैल्यूज रिटर्न नहीं की फंक्शन ने पॉइंटर्स के थ्रू, बट हमें एक कंसेप्ट दे दिया कि हम रिटर्न कैसे करवा सकते हैं वैल्यूज दोनों, क्योंकि वैल्यूज रिटर्न करने का मतलब था रिटर्न जीरो या रिटर्न वन मैं कुछ लिखती, बट हमने एक्चुअली वहीं पर स्वैपिंग कर दी है थ्रू एड्रेसेस। एड्रेसेस के थ्रू हमने दो वेरिएबल्स की वैल्यूज को आपस में स्वैप कर दिया है। तो ये दो एप्लीकेशंस हुई हमारी। आगे की एप्लीकेशंस जो हैं एरे और डायनेमिक मेमोरी एलोकेशंस, इसके बारे में हम नेक्स्ट के वीडियोस में पढ़ेंगे। Okay, thank you.